कि बास्तम में भारत भूमी ऐसी भूमी है जहां बहुत भोले सज्जन और इमानदार लोग रहते हैं और ऐसी धर्ती पर हमने जन्म लिया है जहां संधर्ष कह सकते हैं भारत का मेरे टीचर ने एक अर्थ बताया था कि जो भारत है तो उसका अर्थ क्या है कि जो संधर्षों से जूजता रहा हो ये इतिहास है हमारे देश का कि भारत में हमेशा संधर्ष रहा है वो संगर्स चाए अपने मान के लिए हो प्रतिष्टा के लिए हो चाए अपने सम्मान के लिए रहा हो हमेशा रहा है तो ये स्वभा के कहले या दुर्भा के कहले आज भी भारत में संगर्स है आज आदी को मिले इतनी दिन हो चुके हैं लगवक पे 75 साल बीच चुके हैं आज भी हम अपनी मागों के लिए यदि 35 दिन कहीं बैठते हैं और तब बैठते हैं जब हम सरकारी करमचारी हैं तो यह दुर्भाक्य है और इतनी कवाके की सर्दी में बैठते हैं और फिर भी कोई हमारे बीच में नहीं आता तो यह दर्साता है कि हम भारत भूमी के पुत्र है और भारत भूमी के बेटे और बेटिया है क्योंकि जब भारत भूमी के हम बेटे और बेटिया है तो ये जुजहारूपन और ये संगर्ष हमारे खून में पैताई सी है और हम इस संगर्ष को ऐसे ही नहीं गवाएंगे ऐसे ही नहीं जाने दिंगे आज हमने 35 वा दिन है आज हमारा और 35 दिन से लगातार कड़ाके की सर्दी में अगर हम यह बैटे हैं तो अपनी जाइज मांगों के लिए बैटे हैं और ऐसी मांगों के लिए बैटे हैं जब किसी भी विवाग में कोई कर्मचारी जब अपने पद को अपने पदिये दायत को निर्वा करने के लिए योगदान आख्या पहले दिन से देता है तो उसी दिन से ये निश्चित हो जाता है कि उसके दिवाग की जो सिभदाएं हैं उस करमचारी को दी जाएंगी लेकिन आज 13 साल में हम लोग लगातार आज 13 साल हमारा चल रहा है क्योंकि जून 2011 से हम लोग भरती हुए थे और 24 आ गया है तो जो हमारी प्रात्मिक का थी कि हमारा जो अकाउंट से पैसा जो हमारी महनत का पैसा ता जो काता जा रहा था वो पैसा कहा है हमने इसके लिए माग की तो हमें घोटाला में ज़र आया कुछ लोग जेल गए, कुछ जेल काटके, माफी नामा देखके, माफिस आ गए, जैसे अंग्रेजों में माफी नामा लिख दिया जाता था, कि आप मुझे माफ कर दो, मुझे फासी ना देना, मैं आपकी जेब भर दूँगा, और बदले में चापलू सी इतनी करूँगा, कि आपके तलबे भी चात लूँगा, कि कुछी प्रकार से, कुछ दो हंड, दो मुए लोगों ने, हमारे CPF का खाता खुलने का जो प्रभधान था, मेरी जाइनकारी में है कि वो प्रभधान उस समय था, तो 2011 में जब हम भरती हुए थे, जब हमारा सेलरी का अकाउंट खुला गया था, तो हमारे CPF का अकाउंट क्यों नहीं खुला गया, क्योंकि उनके मन में दोस्त था, बेइमानी थी, उन्होंने सोचा कि इन करमचारियों का थोड़ा थोड़ा पैसा, जब गड़ा बढ़ जाएगा, तो उसको लेके साथ बिदेश निकल जाएगे, और बंदर बाट कर लेंगे, आप अकम बाट लेंगे, ये तो भोले हैं, इनको क्या मांगेंगे ये, उनको नहीं पता था, कि उन्हीं मांगों के लिए, इस कराके की सर्थी में, हम 30 दिन आग बैठे रहेंगे, और आगे तब तक बैठे रहेंगे, जब तक कि आप पता नहीं देते हो, कि मेरा पैसा कहा गया, साथियो, जो हमें सुब्धा पहले दिन से बिलने थी, मैं अगर जॉइन किया था, 20 जून, 20 जून, 2011 में, तो पहले दिन से ही मेरी शुब्दा होनी चाहिए थी कि जिस दिन से ये जॉइंट किया है उसी दिन से इनका पैसा काता जाएगा तो ये पैसा इनके अकाउंट में किस तरह सी आएगा और आज जब नए नए डियम बन रहा है तो हमारे भी मन में जिक्यासा होती है कि हमारा पैसा अगर होता तो हमने जो काज ले रखता है आज कली मैंने कई पढ़ा था अखवार में कि अपने पीपीएप और जो सीपीएप एकाउंट से आप पक्चिस परसेंट तक अपना ले सकते हो प्याज पर वहाँ से उठा सकते हो तो आज अगर मुझे पता होता कि मेरा पैसा कहा है तो यदि वो दस लाख होता तो धाई लाख मुझे जरूर मिल गया होता तो जो परसनल लॉन मेरा चल रहा है उसको वही कुट करा देता किलोज करा देता लेकिन मुझे पता ही नहीं कि मेरा पैसा कहा है जो मेरा पैसा था मेरी जेब का पैसा था मेरे महनत का पैसा था उसका मुझे पता नहीं और 35 दिन से हम यहां बैटे है आज भी कोई अदकारी यह बताने नहीं आया कि आपका पैसा कहा है आपने एक notice चिपका दिया है कि आपका 6 लाग, आपका 8 लाग, आपका 28 लाग लेकिन उस notice पर भी कोई महर नहीं है, कोई sign नहीं है कि हमें कैसे यह पता चले कि हमारा पैसा कहा है ऐसा notice तो मैं भी चिपका सकता हूँ कि आप जो पका 50-50 लाग हो गया है, बताइए का चिपकाना है, मैं भी निकल वाकि चिपकवा दूँगा, कि आपको बिश्वास होगा कि आपको 50-50 लाग हो गया है, नहीं बिश्वास होगा, अगर वो जब आपके personal account जो खुल जाएगा, चाहे वो NPS हो, चाहे old pension के तहेत हो, जो भी आपका account खुलता है, पूरी जानकारी मेरे संग्याप मनेगे, लेकिन खुलना चाहिए, वो NPS ही अगर आज खुलता है, जब आपके account में होगा, तब आपको पता चलेगा, तभी आपको धहर मनेगा, तभी आपका दिल मानेगा, तभी आपका मन मानेगा, तभी आप के घरवाले मानेंगे कि आपका पैशा इतना आपके एकाउंट में है 13-14 से मेरे भाईयों की भरती हुई 10 साल के अंदर प्रोमोशन मिलना चाहिए था उनका ग्रेंड भढ़ना चाहिए था लेकिन आज 13 साल हो गए 13-14 आज भी 13-14 पर है कौन सी ऐसी गड़ित है जो 13-14 से ऊपर नहीं जा रही है मुझे तो ऐसे लगता है कि 12-3-4-5-7-9-10-11-12-13 और चोदा कि कितना कि 13 और चोदा अरे वो 13-14 कब का एठार हो चुका है कब का 19 हो चुका है कब का 2000 हो चुका है आप क्यों 13-14 पर फसे हुए है तो जो समस्या हमारी समाधान आज से 5 साल पहले हो जाना चाहिए था वो आज तक किलियर नहीं हुआ इसलिए हम 35 दिन से यहां बैठे हुए है 35 दिनों से हम बैठे है कि हमारा ये 13-14 का जो गिरेट पे वाले हमारा छोटा भाई हमारा जो करमचारी है उसका अब घर का खर्च इसमने में नहीं चल पाता है मेंगाई 34 वाली नहीं रही है साहब अब मेंगाई 2400 और 2000 वाली हो गई है आप कैसे चाते हैं कि यह 13-14 समय निपट जाए क्योंकि मुझे पता है मेरी एक साइक प्रवंत्यकी से बाग हो रही थी तो मेरे से पूछा अधिदीपाइन तुम्हें कितना पैसा मिलता है उस समय सेलरी थी मेरी 11,300 रुपया तो मैंने कहा कि साहब मुझे 11,300 मिलता है तो साहब जटके से बोले अरे बहुत मिलना है इसमें तो काम चली जाएगा अभी क्या है आपका क्या 1500 रुपय किराया होगा इतना इतना होगा पूरा उन्होंने मुझे एसाब पता दिया मैंने कहा ठीक है साहब 11,300 अगर 61 मिलता है इतने में मेरे काम चल रहा है तो ठीक है एक दिन तुर्भाग से वो ही साहिक प्रभंदत मुझे मिल गए मार्केट में आलू खरी दिते हुए और क्योंकि मैं भी PhD किया हुआ हूँ और डाक्टर भी मुना अम्मेट करको अपना गुरू मानता हूँ तो मैंने तुरन तुम ही उन पे गोली दाग दी मैंने कहा साहब मुझे तो 11,301 रुपया मिलता है और उस समय आलू का रेट साइट 5 या 6 रुपया चल रहा था और वो उसमें भी उससे कह रहे हैं तो थोड़ा कम कर तो मैंने कहा साहब मुझे 11,301 रुपया मिलता है तो मैं इस बजार से इस फुटपात की दुकां से आलू खरीद रहा हूँ लेकिन आपको तो उस समय 56,000 मिल रहा था आप कैसे उस फुटपात से आलू खरीद रहे हैं तो कहने लगे यार खरीना तो मुझे भी पढ़ेगा तो मैंने कहा कि जब आपका 56,000 में आप फुटपात में आलू खरीद के आपका काम चल रहा है तो जरा सोचिए 11,361 वाले का काम कैसे चल रहा होगा कि जिसी मार्केट से आप आलू खरीदे हैं जिस गयों को हम भी खाते हैं उस गयों को मैं भी खा रहा हूँ जिस तेल को आप खा रहे हैं उस तेल को मैं भी खा रहा हूँ जिस चीनी को आप खा रहे हैं उस चीनी को मैं भी खा रहा हूँ तो आपका काम जब 58,000, 58,000 में नहीं चल रहा था तो मेरा 11,000, 300,000 में कैसे चल रहा होगा तो साफ इतना सुनके सांत हो गए और चुपचाप फिसक लिए बाद पता चला कि मैं जहां रहता था वह वहां से मकानी छोड़के कहीं दूसरे के शिफ्ट हो गए तो साफियों यह इस तरह की दोगली नीती बताते हैं कि आपका काम चलना चाहिए 11,000 रुपे में कि जब मेरा काम 11,000 में चल रहा है तो आपका 8,000 में क्यों नहीं चलता झाल झाल